जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माता से कैसे अपने भविष्य के बारे में पूछा जाता है, कैसे माता काली आपको सब बताती है जब आप ये पूजा करते हो अपने घर में। अगर आप अपने आने वाले समय के भविष्य के बारे में या फिर किसी भी चीज़ के बारे में माता काली से पूछना चाहते हैं और माता काली आपको गारंटी के साथ सब कुछ बताएगी जब आप अपने घर में माँ काली की ये पूजा करना स्टार्ट कर देंगे, जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। यदि प्रतिदिन कम से कम आपने 11-12 दिन कंटिन्यू ये पूजा कर ली तो आपको 6-7 दिन में ही माता काली का चमत्कार दिखेगा। जब माता काली आपके पास आएगी आपका भविष्य बताने, आपकी सब कुछ चीज़ों को बताने के लिए। लेकिन ये जब ही होगा जब आप अपने घर में माँ काली की इस तरह से पूजा करेंगे जिस तरह से मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ। अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। जितने भी काली माता के भक्त हैं उन सभी भक्तों के मन में ये इच्छा रहती है कि हम आगे अपने आने वाले समय का भविष्य पूछे कि हमारा आगे आने वाला समय कैसा रहेगा, जिस चीज़ की हम चाहत कर रहे हैं वो चीज़ हमें मिलेगी या नहीं मिलेगी, या कुछ भी मतलब जो आपके भविष्य में होगा, जो सच होगा आपके आने वाले समय में, सब कुछ माता काली आपके कान में आकर बताती है। समझ रहे हैं? जैसे मान लो आप पूजा कर रहे हैं माता काली की अपने घर में, तो उसी समय माता काली आपके कान में आके आपको सब कुछ बताएगी जब आप माता काली की ओर ध्यान लगाएंगे। माँ काली की ओर ध्यान लगा के मन ही मन में माता से कुछ भी सवाल करो, माँ आपको सब कुछ आपके भविष्य के बारे में बता कर जाएगी जब आप लोग माता काली की पूजा इस तरह से अपने घर में करेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देती हूँ किस तरीके से आपको माँ काली की पूजा अपने घर में करनी है और किस तरह से नहीं करनी। सब कुछ बताऊंगी। बताने से पहले मैं आप सभी को बोल दूँ वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपकी अच्छी तरीके से समझ में आए, वरना आपकी समझ में कुछ भी नहीं आएगा। फिर आप मुझे कमेंट करके बोलते हो कि ये नहीं पता वो नहीं पता। तो आपको करना क्या है, माता काली से अपने भविष्य में पूछने के लिए आपको प्रतिदिन माँ काली की एक साधना करनी है, ठीक है। ये साधना आपकी एक से लेके ग्यारह दिन तक की रहेगी।
मतलब पहले दिन से लेके ग्यारह दिन तक की ये साधना रहेगी और इस साधना में आपको रोज़ाना पूजा पाठ करनी होगी सुबह शाम की, दो टाइम की, एक दिन में दो बार। जैसे सुबह उठेंगे आप, स्नान करके माता की जोत जलाएँगे और पूरे घर में गंगा जल छिड़क के तभी जोत जलाएँ। जोत जला के धूप बत्ती लगाएँगे, कपूर जलाएँगे, कपूर के ऊपर माता काली को लौंग बतासे का भोग देंगे और जो माता काली का प्रिय भोग होता है वो भोग भी आप दे सकते हैं। अपनी श्रद्धा अनुसार आप लोग कुछ भी दे सकते हैं जो माता को चढ़ाया जाता है। लेकिन आपकी श्रद्धा के अनुसार नहीं बता रही मैं मैं बता रही हूँ अगर आप पे कुछ नहीं बन रहा है तो सिंपल तरीके से माँ काली को लौंग बतासे का भोग अपने घर में ज़रूर दें। जैसे ही आप ये भोग माता काली को अपने घर में देंगे तो गारंटी दे रही हूँ दोस्तों मैं आपको, आप लोगों के पास माता काली खुद आपका भविष्य बताने के लिए आएगी। जब आप माता काली को दो दिन मतलब एक दिन में दो बार भोग लगाएँगे, जैसे कि सुबह के टाइम जब पूजा करेंगे जब भोग लगाएँगे, फिर शाम के समय जब छः सात आठ बजे जितने भी बजे आप पूजा करेंगे तब पूजा करके जब भी आप माता को लौंग बतासे का भोग लगाएँगे। तो ये जो आपकी साधना है ये ग्यारह दिन की साधना रहेगी और ये साधना आपको घर ही घर में करनी है, कहीं भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं बता दूं, जब इस साधना में आपके शनिवार मंगलवार के दिन पड़ेंगे, ठीक है, तो इन दिन में आप माता काली को पान का भोग और उसके साथ साथ मीठे में कुछ भी भोग, पेड़े जैसे मिठाई, इस चीज़ का भोग आप ज़रूर लगाना और साथ के साथ माता काली को इंग्लिश की शराब का भोग भी लगा देना, क्योंकि माँ काली के जो शनिवार और मंगलवार के दिन होते हैं सबसे मेन होते हैं और इन्हीं दिन में माता काली आप सभी के संकटों को काटती है और संकटों को काट के आपके पास आती है, आपको सब कुछ बताती है आपके भविष्य के बारे में। तो ये ग्यारह दिन की आपकी साधना है, ठीक है। जब ये स्टार्टिंग करेंगे तो इसका एंड तक ही करेंगे, यूँ नहीं कि आपने दो तीन दिन चार दिन पाँच दिन कर ली फिर छोड़ दिया, ऐसा मत करना, फिर आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। जब पहले दिन से स्टार्ट करेंगे तो चार या पाँचवें दिन में ही आपको माता काली धीरे धीरे करके आपके पास आएगी, ठीक है। फिर आपको दिखने लगेगी माता काली। फिर जैसी आपको आठ नौ दिन होएंगे माता काली आपको थोड़ा थोड़ा करके बताने लगेगी सब कुछ। जैसे ही आपका लास्ट एंड होगा दस या ग्यारह दिन, उस दिन आपको पूरे तरीके से आपका भविष्य का सारा चिट्ठा खोला सब कुछ दिखा जाएगी जब आप माता काली की ये पूजा इस तरह से अपने घर में करेंगे। तो जितने भी काली माता के भक्त हैं अपने भविष्य के बारे में पूछना चाहते हैं, जो वो चाहते हैं प्राप्त करना वो उन्हें मिलेगा या नहीं, सब कुछ बताएगी माता काली, पर ये साधना अपने घर में ज़रूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें। जय माता काली, ओम नमः।